I tried so hard and got so far.
Hello friends, exam Guru YouTube channel में आपका स्वागत है। मैं प्रदीप। आज की वीडियो हमारी हिमालय से रिलेटेड है। आज की इस वीडियो में हम पर्वत के बारे में पढ़ेंगे। ओके, आइए तो वीडियो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले जो भी वीडियो को देख रहे हैं प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड अपने कमेंट्स दें। चलिए तो जैसे कि आज पढ़ते हैं हम भारत देश के पर्वत। जब ज़मीन के अंदर मैग्मा 5000 मीटर की ऊंचाई पर जमता है तो पर्वतों का निर्माण हो जाता है। जो मैग्मा होता है ज्वालामुखी के फटने से बाहर आता है, जब वो 5000 मीटर की ऊंचाई तक जम जाता है, देखिए जैसा आपको ये दिख रहा होगा, तो फिर पर्वतों का निर्माण हो जाता है। भारत का सबसे पुराना पर्वत जो है वो अरावली पर्वत है और इसका निर्माण ज्वालामुखी के चट्टानों से हुआ है और इसके बाद हिमालय का नंबर आता है। अगर बात करें पर्वत की तो भारत का जो सबसे पुराना पर्वत है कौन सा है? अरावली पर्वत, और उसके बाद हिमालय। ओके, तो अभी हम हिमालय की बात करते हैं, फिर हम बात करेंगे, पहले अरावली की बात कर लेते हैं फिर हिमालय की। हिमालय को कितने भागों में बांटा गया है? हिमालय को चार भागों में बांटा गया है। देखिए अरावली पर्वत, अरावली पर्वत क्या है? भारत का सबसे पुराना पर्वत अरावली पर्वत कहलाता है। अरावली पर्वत की जो स्थिति है वो कहाँ पर है? राजस्थान में। यानी कि अरावली पर्वत कहाँ पर है? राजस्थान में। ये आपको मैप में दिख जाएगा। अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी जो है वो गुरु शिखर है, जिसकी ऊंचाई 1722 मीटर है। ठीक है, सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? गुरु शिखर, जिसकी ऊंचाई है 1722 मीटर। ठीक है, ये भारत की सबसे पुरानी पर्वत है, जिसका नाम क्या है? अरावली पर्वत। अब हम बात करते हैं हिमालय की। हिमालय की जैसे अभी हमने पढ़ा था, हिमालय को चार भागों में बांटा गया है। देखिए हिमालय को चार भागों में बांटा गया है। कौन से चार भाग हैं, आइए देखते हैं। पहला दे रखा है हिमालय के चार भाग, पंजाब हिमालय, कुमायूं हिमालय, नेपाल हिमालय और असम हिमालय। पंजाब, कुमायूं, नेपाल और असम, ये चार भागों में बांटा गया है। हम चारों को एक साथ लाइन लाइन से पढ़ते हैं। देखिए सबसे पहला आपको दे रखा है, क्या दे रखा है? पंजाब हिमालय। पंजाब हिमालय, पंजाब हिमालय की सर्वोच्च पर्वत चोटी गेटू गॉडविन ऑस्टिन है। ठीक है, पंजाब हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? केटू गॉडविन ऑस्टिन। भारत का सबसे ऊंचा दर्रा काराकोरम दर्रा इसी हिमालय पर स्थित है। आपको पता है दर्रे की भी मैंने वीडियो बना रखी है, अगर आपने नहीं देखी है तो आप उसको भी जाके देख सकते हैं। भारत में जम्मू कश्मीर में, हिमाचल प्रदेश में, उत्तराखंड में, ठीक है, ये आ, दर्रे हैं, जिसमें से बात कर रहे हैं क्या, जो काराकोरम दर्रा है वो आपका हिमालय में ही है, ठीक है, जो सबसे ऊंचा है भारत का। तो ये देखिए आपको दिख रहा होगा के टू गॉडविन ऑस्टिन पर्वत, ये आपको मैप में दिख रहा है। ये पंजाब का सबसे ऊंचा पर्वत है। ओके, अब बात करते हैं कुमायूं हिमालय। कुमायूं हिमालय जो है ये आपको देखिए मैप में दिख रहा है उत्तराखंड में। बद्रीनाथ, केदारनाथ, यमुनोत्री, गंगोत्री, धौलीगिरी, नंगा पर्वत, नंदा देवी श्रेणी इसी हिमालय का हिस्सा आती हैं। जो आपका ये पर्वत मैंने बताए हैं, ये सारे पर्वत आपके कुमायूं हिमालय में आते हैं। एक्चुअली हिमालय को चार पार्ट में डिवाइड किया गया है, तो ये हम उसका सेकंड पार्ट पढ़ रहे हैं। कुमायूं हिमालय की सर्वोच्च पर्वत चोटी जो है धौलगिरी है, जो कहाँ पर है? उत्तराखंड में। ये आपको दिख रहा होगा यहाँ पे उत्तराखंड, ठीक है। उत्तराखंड को उत्तर प्रदेश से नौ नौ नवंबर 2000 को अलग किया गया था। उत्तराखंड पहले उत्तर प्रदेश में था, पर 9 नवंबर 2009 को उसको अलग कर दिया गया और एक ही अलग राज्य बन गया, ठीक है। हमने सेकंड पढ़ लिया कुमायूं हिमालय। अब हम आते हैं नेपाल हिमालय पे। देखिए नेपाल हिमालय जो दे रखा है आपका, इस हिमालय की सर्वोच्च पर्वत चोटी माउंट एवरेस्ट, जिसका दूसरा नाम सागरमाथा है, ठीक है। हिमालय की, नेपाल हिमालय की सबसे ऊंची चोटी जो है वो माउंट एवरेस्ट है, जिसका दूसरा नाम क्या है? सागरमाथा है। ब्रह्मपुत्र, काली, तीस्ता, दिहांग इसी हिमालय से निकलती हैं। ये जो रिवर्स हैं आपकी, कौन कौन सी रिवर हैं? ब्रह्मपुत्र नदी, काली नदी, तीस्ता नदी, दिहांग नदी माउंट एवरेस्ट से ही निकलती हैं। आपको देखो दिख रहा होगा नेपाल में माउंट एवरेस्ट नेपाल में है। ओके, चलिए नेक्स्ट है फोर्थ असम हिमालय। इस हिमालय की सर्वोच्च चोटी जो है वो कंचनजंगा है, जो कि भारत की सबसे ऊंची चोटी मानी जाती है, ठीक है। सेकंड नंबर पे, क्योंकि उससे पहले क्या है, के टू। तो ये कंचनजंगा जो है इस हिमालय की सबसे ऊंची चोटी है असम की। पर्वत पूर्व की तरफ इस प्रकार का हिमालय स्थित है। ये कहाँ पर है? पूर्व में है, आपको दिख रहा होगा देखिए। उसके बाद गारो, खासी, जयंती, सांगला पर्वत इस हिमालय का हिस्सा है। इस पे हिमालय पे और भी छोटे छोटे पर्वत है, गारो, खासी, जंतिया, संगला पर्वत, ये सारे इसी के पार्ट हैं, ठीक है। तो ये आपको मैंने असम हिमालय बता दिया। तो फ्रेंड्स हमने चारों पर्वतों के बारे में पढ़ लिया है। अब हम कुछ दक्षिण में जो पर्वत हैं उनके बारे में पढ़ते हैं।
हिमालय के हमने चारों पढ़ लिए हैं। दक्षिण भारत की सर्वोच्च पर्वत चोटी जो है वो आपकी कौन सी है? अनामुदी, अन्नामलाई और केरल पहाड़ी। ये तीन हैं, ए ए के, अनामुदी, अन्नामलाई और केरल की पहाड़ी। ये तीन साउथ में सबसे ऊंची चोटियां हैं। दक्षिण भारत की दूसरे सब सबसे ऊंची सर्वोच्च पर्वत चोटी डोडाबेटा, जो कि नीलगिरी पर्वत पर स्थित है, जो कि कहाँ पर है? तमिलनाडु में। ठीक है, ये आपको दिख रहा होगा नीचे। अंडमान निकोबार की सर्वोच्च पर्वत चोटी जो है कौन सी है? Sandal peak. आपसे पूछा जाए अंडमान निकोबार में सबसे ऊंचा पर्वत कौन सा है तो वह सैंडल पीक। और अगर पूछा जाए लक्षद्वीप में तो वो नारचो। ठीक है, लक्षद्वीप में सबसे ऊंचा पर्वत कौन सा है? नारचो। सतपुड़ा की पहाड़ी मध्य प्रदेश में स्थित है और इसी, इसकी सबसे ऊंची चोटी धूपगढ़ है। अगर बात करते हैं सतपुड़ा की पहाड़ी की तो सतपुड़ा की पहाड़ी मध्य प्रदेश में स्थित है और सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? धूपगढ़। ओके, ये देखो आपको दिख रहा होगा मैप में, यहाँ पे मध्य प्रदेश है। तो फ्रेंड्स I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा हमने क्या पढ़ा। हमने पढ़ा सबसे पुराना पर्वत कौन सा है, अरावली पर्वत है। उसके बाद फिर हमने हिमालय के चारों पर्वत के बारे में डिस्कस किया। उसके बाद फिर मैंने आपको साउथ के भी कुछ पर्वत बता दिए हैं। I hope आपको क्लियर हुआ होगा। अगर क्लियर हुआ है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट्स करिएगा। और जो भी नए यूज़र्स हैं प्लीज़ वीडियो को देखकर सब्सक्राइब कर ले चैनल को। चलिए आज के लिए आपका एक क्वेश्चन है, ये ये आप क्वेश्चन करेंगे। क्या क्वेश्चन है? निम्न में कौन सा, निम्न में कौन सा भारत की सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी है? यानी कि आपको बताना है कि भारत में सबसे पुरानी प्राचीन पर्वत कौन सा है, हिमालय, अरावली, विंध्या या सतपुड़ा। ओके, आप इस वीडियो को देख करके इसका आंसर देंगे कमेंट बॉक्स में, मैं आपके आंसर का वेट करूंगा। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। अभी के लिए इतना ही, मिलेंगे फिर। Have a nice day.